सुदेश बेरी ने शुरू होने से पहले छोड़ा शो बुले इस मुकाम पर करियर पर धबा नहीं लगवा सकता सुदेश बेरी ने सुनी अंतरात्मा की आवाज टेवी सीरियल हरफूल मोहिनी जल्द ही टेलविजन पर दस्तक देने वाला है इसका प्रोमो भी कुछ दिन पहले ही रिलीज हुआ है और काफी सुर्खियों में है शो शुरू होने के पहले ही एक हैरान करने वाली खबर सामने आई है शो शुरू होने से पहले ही सुदेश बेरी जो शो का एहम हिस्सा थे उन्होंने शो को छोड़ दिया है एक इंटर्टेन्मेंट अखबार को दिये गए इंटर्वियो में सुदेश बेरी ने बताया कि उन्होंने शो क्यों छोड़ा है दरसल उन्हें बलवन्त चौतरी का किरदार निभाना था जो हरियाना के रहने वाले हैं और हरियानवी एकसेंट में हिंदी बात करते हैं सुदेश बेरी ने बताया कि वो हरियानवी एकसेंट में बात करने में सहज महसूस नहीं कर पा रहे थे ऐसे में उन्हें लगा कि वो अपने किरदार के साथ हन्याय नहीं कर पाएंगे और ये बात उन्होंने शो के प्रोडियूसर को भी बताई और शो से दूरी बनाने का मन बना लिया अब सुदेश बेरी की जगह बलवन चौधरी के किरदार में तीज सप्रू नजर आएंगे कई लोगों ने सुदेश बेरी को ये सलाय दी कि एक एक्टर को हर किरदार स्विकारना चाहिए क्योंकि ये उनके लिए चुनौती होती है तब सुदेश बेरी ने जवाब में ये कहा कि किरदारों की चुनौती को स्विकार करना बेशक कलाकार का धर्म होता है लेकिन जब कोशिश करके भी वो अपने किरदार के साथ नयाय ना कर सके तो उसे उससे दूरी बना लेनी चाहिए क्योंकि जब कोई ये कहेगा कि उस किरदार को देख कर उन्हें मज़ा नहीं आया तब आपके मन के अंदर का कलाकार क्या जवाब देगा सुदेश बेरी ने ये भी कहा कि उन्होंने टीवी और फिल्मों में काफी काम किया है और वो करियर में उस मकाम पर हैं जहां वो अपने करियर पर धबा नहीं लगवाना चाहते हैं मेकर्स के साथ सुदेश बेरी की इस विशे पर अनबन भी हुई लेकिन मत बेच जल्दी सुलच गया सुदेश बेरी ने शो से दूरी बना ली है और अब उनकी जगा हर फुल मोहिनी में बलवन्त चोधरी के किरदार में तेज सप्रू नज़र आएंगे इवी और इंटर्टेन्मेंट से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के जरीए हम तक सरूर पहुचाएं